फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल में। ये वीडियो सेवेंथ वीडियो है इस प्लेलिस्ट का, क्योंकि हम इसे एक बुक की तरह बना रहे हैं तो ये वीडियो है चैप्टर थर्ड का फर्स्ट वीडियो। चैप्टर थर्ड में हम समझ रहे हैं लैब्स रिपोर्ट्स के बारे में और price chart के बारे में। हीरे की प्राइसिंग को समझने के लिए हमें रिपोर्ट्स और price chart को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रिपोर्ट्स मतलब कि लेबोरेटरीज, लेबोरेटरीज अपने अपने स्टैंडर्ड से रिपोर्ट बनाते हैं, Diamond की रिपोर्ट करते हैं। लेबोरेटरीज थर्ड पार्टी होते हैं, इसलिए हम इस चैप्टर में लेबोरेटरीज के स्टैंडर्ड्स के बारे में बहुत फोकस करेंगे। लेकिन उससे पहले इस वीडियो में हम ध्यान देंगे वजन के ऊपर और price chart के ऊपर। जब भी हम कोई भी हीरा खरीदते हैं, हम हीरा या तो सर्टिफाइड खरीदते हैं या नॉन सर्टिफाइड खरीदते हैं। सर्टिफाइड Diamond का मतलब होता है ऐसा Diamond जो किसी इंटरनेशनल रेप्यूटेड लेबोरेटरी से सर्टिफाइड है, और नॉन सर्टिफाइड का मतलब है कहीं से सर्टिफाइड नहीं है। व्यापारी खुद से अपनी एक अंदाजे से कलर क्लैरिटी कट बताते हैं और फिर उसका व्यापार करते हैं। जब भी कोई Diamond सर्टिफाइड होता है तो बी टू बी लेवल पे, मतलब कि एक व्यापारी जब दूसरे व्यापारी से व्यापार कर रहे होते हैं तो वो price chart को फॉलो करते ही है, ये मैंडेटरी है। मतलब कि सर्टिफाइड Diamond मतलब एक price chart का इन्वॉल्व हो जाना। अगर नॉन सर्टिफाइड Diamond है तो भी price chart इन्वॉल्व रहता है, पर वो इनडायरेक्टली पीछे बैक एंड पे, उसको सामने शो नहीं करते। सिर्फ मुंहजुबानी व्यापार होता है कि मेरा हीरा ये 10 लाख का है या मेरा हीरा ये 2 लाख का है। लेकिन जैसे ही हम कहते हैं कि सर्टिफाइड Diamond है, तो सर्टिफाइड का मतलब है जी किसी लैब ने, थर्ड पार्टी लैब ने कलर क्लैरिटी कट बताया है और हम उसके अनुसार price chart को फॉलो करते हैं और हम कहते हैं देखो जी ये price chart बोलता है इसका इतने हज़ार डॉलर है और मैं मेरा ये हीरा आपको इतने परसेंट बैक पे या इतने परसेंट डिस्काउंट पे आपको बेचना चाहूँगा। ठीक है, तो हमें सबसे पहले ये समझना है इस वीडियो में price chart क्या होता है, और इस वीडियो पे हम वजन के ऊपर ध्यान देंगे, Diamond कैरेट वेट पे ध्यान देंगे। हीरे की जो कीमत लगाई जाती है, हमेशा से हम सुनते आए हैं फोर सी पे बात करते हैं। C for carat weight, C for colour, C for clarity, C for cut. ये फोर सी निर्धारित करते हैं हीरे की कीमत। लेकिन रुकिए, ये फोर सीज को इंटरनेशनल लेबोरेटरीज ने बड़ा ही बढ़ा चढ़ा के बोला है और ये अच्छा भी है, ज़रूरी भी है, लेकिन सिर्फ ये फोर सीज नाकाफ़ी है हीरे की सटीक कीमत तक पहुंचने के लिए, जो हम आगे कई वीडियोस में भी समझेंगे। फिलहाल इस वीडियो में हम समझते हैं वजन के ऊपर। पहला सी वो है कैरेट वेट, वजन। मैं हमेशा आपसे कहता हूं हीरे की कीमत को समझने के लिए हमें दो बातों पे ध्यान देना जरूरी होता है। पहला, हीरे का वजन क्या है, और दूसरा, हीरा कितना ज़्यादा खूबसूरत है।
इसके साथ एक तीसरा फैक्टर भी है जो है रेयरिटी। हम रेयरिटी के पॉइंट को अभी नहीं उठाएँगे, हम अगले वीडियो में समझेंगे रेयरिटी को कैसे डिफाइन किया गया है प्राइसिंग के लिए। फिलहाल ये जो वीडियो है ये है वजन के ऊपर, और हम समझते हैं वजन कैसे Diamond के प्राइस को असर करता है। तो वजन क्या है? वजन है वेट, भार। हम किसी भी चीज को जब खरीदते हैं, नॉर्मली इंडिया में हम ग्राम में वजन करते हैं, तो हमें यह भी समझना जरूरी है कि हीरे को किस यूनिट में वजन किया जाता है। हीरे को या कोई भी जेमस्टोन को वजन किया जाता है कैरेट में। इसका स्पेलिंग होता है C A R A T, carat, short form होता है सी टी। तो कैरेट और ग्राम में संबंध क्या है? एक ग्राम में पाँच कैरेट होते हैं, मतलब कि अगर मैं एक ग्राम के पाँच हिस्से कर दूँ, मतलब कि 200 मिलीग्राम, 0.200 ग्राम, इसको बोलूंगा वन कैरेट, ठीक है। तो एक कैरेट का वजन कितना हो गया? 200 मिलीग्राम, या फिर एक ग्राम का पांचवा हिस्सा। और जब मैं कैरेट को और तोड़ता हूं तो हम पाते हैं सेंट, 100 सेंट में एक कैरेट होता है। तो कभी कभार हम आधे कैरेट के हीरे को 50 सेंट भी बोलते हैं। अगर मैं क्वार्टर कैरेट कहूं तो 25 सेंट या 0.20 कैरेट ऐसे भी कह सकते हैं। अगर मैं कहूं कि मेरे पास एक डेढ़ कैरेट का हीरा है, इसका मतलब है 1.50 कैरेट, ठीक है। तो उसको इस तरह से कहा जाता है। तो वजन को लिखने का या बोलने का यूनिट जो है वो है कैरेट, ये तो हमने समझ लिया। लेकिन हमें ये समझना है कि कैरेट के साथ कीमत कैसे जुड़ा हुआ है, मैं कैसे ये समझूं कि मुझे कितने कैरेट का हीरा चाहिए। तो इसको समझने के लिए मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपको देता हूं और उससे हम समझेंगे हीरे की कीमत को कैरेट से कैसे जोड़ा जाए। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर हमें हीरे का वजन नहीं पता तो उसकी कीमत लगाया जाना लगभग नामुमकिन जैसा है। एक सटीक वजन अगर हमें पता होता है तो ही हम उसके सटीक कीमत तक पहुंच सकते हैं। वेट या वजन इसका बेस है, कलर क्लैरिटी कट बेस नहीं है। वजन पे कलर क्लैरिटी कट और बाकी सारे के सारे फैक्टर्स वो बेस होते हैं। Weight is the most important factor. हम इस वीडियो में समझेंगे कि मामूली से वजन में फर्क आने से प्राइस में लाखों का फर्क आ सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं हीरे के वजन को। जैसे कि हमेशा आप किसी भी रिपोर्ट में पाएंगे, Diamond के वेट को हमेशा डेसिमल के बाद सेकंड डिजिट तक ही लिखा जाता है। जैसे कि दो कैरेट इक्कीस सेंट, 2.21 कैरेट, कभी भी थर्ड डेसिमल को लिखा नहीं जाता। हम्म? अगर मैं 50 सेंट लिखूं तो 0.50, इसके बाद थर्ड डेसिमल लिखा नहीं जाता। लेकिन इस थर्ड डेसिमल की भी इंपॉर्टेंस होती है। इस थर्ड डेसिमल को हम कहते हैं डोरा। थर्ड डेसिमल मतलब कि 0.001, मतलब कि एक डोरा, मतलब कि सेंट का भी दसवां हिस्सा, एक सेंट का दसवें हिस्से को बोलते हैं डोरा।
और कई बार कुछ डोरे में फ़र्क आने की वजह से भी प्राइस में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ सकता है। हालांकि मैं इस वीडियो में इतना डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि हमारा एक बेसिक वीडियो है जिसमें हम जानना चाहते हैं कि हमें जब हीरा खरीदना है हमें वज़न को किस तरह से लेना है। अगर आप इसमें और ज़्यादा जानना चाहेंगे तो मेरी इच्छा रहेगी कि मैं टेंथ चैप्टर में आपको इस डोरा के ऊपर भी एक पर्टिकुलर वीडियो बनाऊं ताकि आप डोरा को और डिटेल में समझें और कैसे डोरा की वजह से प्राइस में फ़र्क आ सकता है, इसके ऊपर भी मैं आपके साथ चर्चा करना चाहूँगा बाद में टेंथ चैप्टर में। तो प्राइसिंग को समझने के लिए हमें थोड़ा सा price chart को भी समझना ज़रूरी है। तो मैंने आपके लिए एक सैम्पल price chart बनाया हुआ है, तो थोड़ा सा इस price chart को पहले मैं आपको समझाता हूँ और फिर मैं आगे बढ़ूंगा और वज़न के बारे में इस वीडियो में आगे डिटेल में चर्चा करेंगे। price chart क्या होता है? ये price chart कुछ कंपनीज होते हैं जो अपने price chart बनाते हैं, रिसर्च करते हैं मार्केट में, वो बहुत ही डीप रिसर्च करते हैं। वो माइनिंग कंपनी से जुड़े हुए होते हैं, जितने भी मेजर Diamond बोर्सेस हैं वर्ल्ड के उन सब के साथ जुड़े होते हैं, मेजर लेबोरेटरीज के साथ जुड़े होते हैं, सबसे बड़े बड़े जो व्यापारी हैं उनके मेंबर्स होते हैं और वो उनसे इंसाइट्स पाते हैं, डेटा पाते हैं और फिर वो अपना price chart रिलीज करते हैं। ये price charts स्ट्रिक्टली कॉपीराइटेड होते हैं और इसी वजह से मैंने भी price chart खुद से क्रिएट किया है आपको दिखाने के लिए। आप देखेंगे यहाँ पे सैंपल लिखा है, तो सैंपल का मतलब यह है कि मैंने ये price chart रिक्रिएट किया है और ये price chart actual price chart से रिलेटेड नहीं है और इसमें किसी कंपनी का मैंने नाम नहीं लिखा है ताकि क्योंकि ये कॉपीराइटेड होते हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि किसी को लगे कि हमारी price chart रिवील किया जा रहा है। ये price chart सिर्फ बी टू बी ही होते हैं, स्ट्रिक्टली बी टू बी, और ये price chart सिर्फ उनके लिए होते हैं जो इसके मेंबर्स हैं। ध्यान दीजिए, सिर्फ उनके लिए जो मेंबर्स हैं। और मेंबर बनने के लिए बड़ी स्ट्रिक्ट नॉर्म्स हैं। आपको कम से कम कुछ सालों तक Diamond के व्यापार में होना ज़रूरी है। आप कम से कम इतने सेल्स कर चुके हैं तब जाके आपको मेंबरशिप मिलेगा। आपको कम से कम इतने मेंबर्स के रिकमेंडेशन लेने पड़ेंगे तब जाके आपको मेंबरशिप मिल सकती है। इसीलिए जो करंट price chart है वो कभी भी आपको ऑनलाइन नहीं मिल सकता। ये बड़े ही क्लोज्ड ग्रुप में होते हैं और इसको रिवील नहीं किया जाता है। That's why I have also created this price chart for you to show. इस price chart में जो भी कीमतें हैं वो एक्चुअल प्राइजेस नहीं है, मैंने प्राइजेस को रिक्रिएट किया है और मैंने थोड़ा सा बढ़ा के लिखा हुआ है ताकि तो आने वाले पाँच साल के बाद भी इस price chart से आप रिलेट कर सकें। कुछ कंपनीज इन प्राइस चार्ट्स को हर हफ्ते अपडेट करती है, कुछ कंपनीज महीने में अपडेट करती हैं। अपडेट करने का मतलब ये नहीं है कि price chart रेट घटेगा ही या बढ़ेगा ही, घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है। कुछ एक पर्टिकुलर प्राइस स्लैब में घटते भी हैं और कुछ पर्टिकुलर प्राइस स्लैब में बढ़ते भी हैं, depends upon demand and supply. तो जब हम इस price chart को देखेंगे, मैं आपको दिखाना चाहूंगा अगर आप देखेंगे सबसे पहले लिखा है एक सेंट से तीन सेंट, तो लेफ्ट हैंड साइड ऊपर की तरफ आप देख रहे हैं एक सेंट से तीन सेंट का प्राइस स्लैब है। लेकिन जैसे ही आपके Diamond का वजन चार सेंट से लेकर सात सेंट हो जाए तो प्राइस slab बदल जाता है। फिर आठ सेंट से चौदह सेंट का प्राइस slab अलग है, पंद्रह से सत्रह का प्राइस slab अलग है, अठारह से बाईस सेंट का प्राइस slab अलग है, तेईस से उनतीस सेंट का प्राइस slab अलग है। और जैसे ही ये तीस सेंट टच करता है तो इसका प्राइस slab बदल जाता है। तो थर्टी से थर्टी नाइन, फोर्टी से फोर्टी नाइन सेंट, फिफ्टी से सिक्सटी नाइन सेंट, सेवेंटी से एट्टी नाइन सेंट, इस तरह से एक slab है। अगर आप दूसरा देखें नाइन्टी से नाइन्टी नाइन, वन से one point four nine, one point five zero से वन पॉइंट नाइन नाइन तक, टू पॉइंट जीरो जीरो से टू पॉइंट नाइन नाइन तक, इस तरह से करते हुए आप टेन पॉइंट नाइन नाइन तक ये प्राइस slab देखेंगे। अगर आप देखेंगे सबसे छोटे डायमंड्स के साइज में अगर आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि जो कलर है ये डी ई एफ एक साथ दिया हुआ है, जी एच का प्राइस एक साथ दिया हुआ है ना, आई जे के एल एम एन। तो ये प्राइसेस एक सिंगल कलर के लिए नहीं दिया हुआ है, है ना। जो क्लैरिटी में भी आप देखेंगे, आप देखेंगे I F से वी वी एस एक ही प्राइस है, वी एस वन टू नहीं कर रखा, सिर्फ V S, S I one S I two का अलग अलग प्राइस है। अगर आप तेईस सेंट से लेके उनतीस सेंट में देखेंगे तो भी स्लैब पाएंगे, लेकिन जैसे ही थर्टी सेंट से लेके थर्टी नाइन के slab को देखेंगे आप पाएंगे D E F G H I J K L M अलग अलग प्राइसेस दिए हुए हैं, है ना। I F, V V S one, V V S two, इनका अलग अलग प्राइसेस दिया हुआ है। तो थर्टी सेंट से प्राइसिंग करने का या price chart में प्राइस को दिखाने का जो तरीका है वो बदल जाता है। थर्टी सेंट से प्राइजेस सिंगल सिंगल कलर में दिखाए जाते हैं और थर्टी सेंट के जो कम वजन के Diamond होते हैं इनके प्राइजेस ग्रुप्स में दिखाए जाते हैं। इसीलिए अक्सर जब भी आप एक सर्टिफाइड Diamond खरीदना चाहेंगे थर्टी सेंट से कम वजन का, तो आपको अक्सर नहीं मिलेगा, या बहुत रेयरली कोई सर्टिफाइड करके रखते हैं। इसके मेन दो रीज़न है, एक तो छोटा Diamond है उस पर सर्टिफिकेट का कॉस्ट ही ज़्यादा पड़ जाता है, और दूसरा क्योंकि जो भी रिपोर्ट में आएगा वो किसी एक ही कलर में होगा, लेकिन price chart तो एक ही कलर का प्राइस नहीं दिखा रहा, वो दो या तीन कलर्स के प्राइस को इकट्ठा एक साथ दिखा रहा है, इसलिए price chart को भी फॉलो किया जा पाना मुश्किल होता है, जिसकी वजह से थर्टी सेंट के कम वजन के डायमंड्स को अक्सर व्यापारी सर्टिफाई करा के नहीं रखते हैं। तो थर्टी सेंट से ऊपर हमें Diamond के सर्टिफिकेट्स दिखने शुरू हो जाते हैं। तो हमने ये देखा जैसे जैसे हीरे का वजन बढ़ता जाता है प्राइस slab भी बदल जाता है। तो थोड़ा सा रुक के मैं आपको ये समझाना चाहूँगा कि प्राइस का ये जो slab है ये इतने सारे स्लैब्स क्यों बनाए गए हैं। देखिए, हीरे की जो कीमत है वो है रेयरिटी पे भी, और हीरे का जो वज़न है इसका संबंध रेयरिटी से भी जुड़ता है।
छोटे हीरे बहुत ज़्यादा अवेलेबल होते हैं, इसलिए ये इतने ज़्यादा रेयर नहीं है। जैसे हीरे बड़े होते जाते हैं, दो कैरेट, तीन कैरेट, चार कैरेट, पाँच कैरेट और ज़्यादा बड़े, तो और रेयर हो जाते हैं। रेयर मतलब महंगा। तो इसलिए छोटे हीरे ज़्यादा अवेलेबल हैं, ये कम महंगे हैं, बड़े हीरे रेयर हैं, इसलिए महंगे ज़्यादा हैं। तो अब सवाल ये है, बेशक बड़े हीरे महंगे तो होते हैं, लेकिन कितने महंगे होते हैं? इस सवाल के जवाब को भी हम थोड़ी देर में समझते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये समझना ज़रूरी है, हीरे की जो कीमत है वो हम पर कैरेट में बोलते हैं। यहाँ पर कैरेट का मतलब है एक कैरेट। जैसे आप कभी भी सब्जी बाजार जाते हैं और आप खरीदते हैं आलू, प्याज या कुछ भी सब्जी, आपको हमेशा कीमत किलो में कहा जाता है, केजी में कहा जाता है कि आलू चालीस रुपए केजी। आपने अगर ढाई किलो खरीदा है तो आपको पे करना है सौ रुपये, चालीस गुना टू पॉइंट फाइव, ढाई किलो मतलब सौ रुपये। आप कभी ये नहीं कहते हैं कि ये सौ रुपये के आलू हैं, आप कहेंगे जी चालीस रुपये केजी। तो कभी भी कोई चीज़ सस्ता है या महंगा है, हम हमेशा उसके पर यूनिट से समझ पाते हैं। जैसे आप आलू खरीदते हैं और बाजार जाते हैं, आप पाते हैं जो छोटे-छोटे आलू हैं, हो सकता है वो बीस रुपए केजी में मिल रहा हो, जो बड़े आलू हैं हो सकता है वो तीस, चालीस या उससे भी महंगे मिल रहे हो। जैसे जैसे आलू के साइज बड़े होते हैं वैसे वैसे वो महंगे भी होते हैं। ये सेम सिस्टम लागू होता है हीरे में। तो मैं आपको एक एग्जांपल से समझाना चाहूंगा कि हीरे की जो कीमत है वो वजन से कैसे जुड़ा हुआ है। तो आपको समझाने के लिए मैंने जो price chart क्रिएट किया है, एक सैंपल price chart क्रिएट किया है, मैं इसी का रेफरेंस लेता हूं और इसी के रेफरेंस से आपको समझाना चाहूंगा कि एक छोटे हीरे में और बड़े हीरे में कितना अंतर हो सकता है प्राइस का, किस तरह का अंतर हो सकता है प्राइस का। तो जैसा हमने पिछले कुछ वीडियोस में समझा है, हीरा बहुत सारे कैटेगरीज में आते हैं। इसीलिए कभी भी आप हमसे भी जब कंसल्टेंसी करते हैं प्राइस के बारे में या हमसे खरीदना चाहते हैं कोई हीरा, आप अक्सर ये गलती करते हैं कि आज हीरे की कीमत क्या चल रही है, ऐसा पूछते नहीं। हीरे की कीमत क्योंकि वजन और क्वालिटी दोनों पे निर्भर करता है, और क्वालिटी को हम हमेशा कलर, क्लैरिटी, कट से बात करते हैं। तो मान लीजिए मैं हीरे का जो कलर है वो एच मान के चलता हूं, H grade, H colour grade, और जो क्लैरिटी है वो है वी एस टू और कट है ट्रिपल एक्स एक्सेलेंट। तो H colour, V S two clarity और ट्रिपल एक्स कट, ये जो हीरा है, ये हीरा अगर मैं 10 सेंट का खरीदना चाहूंगा, मतलब कि 10 सेंट साइज के छोटे-छोटे हीरा खरीदना चाहूंगा, तो एक कैरेट हीरे की कीमत क्या होगी? तो अगर मैं इस price chart को फॉलो करूंगा तो मैं देखूंगा इसमें लिखा है 930 डॉलर। और क्योंकि मुझे पता है कि ये जो प्राइजेस हैं ये मैक्सिमम आस्किंग प्राइस होते हैं, सबसे ज्यादा डिमांड किया जाने वाला महंगा maximum asking price by a B to B person, एक व्यापारी जब दूसरे व्यापारी से मांगते हैं वो अमाउंट।
तो मैं लगभग वन थर्ड, वन थर्ड का मतलब है 33% मैं डिस्काउंट मान के चलता हूं। हालांकि आप समझ लीजिए इस वक्त इस एग्जाम्पल के लिए ही मैंने 33% डिस्काउंट माना हुआ है। ऐसा जरूरी नहीं है कि हर हीरा 33% डिस्काउंट पे मिलता हो। कोई हीरा 50% डिस्काउंट पे भी हो सकता है और कोई हीरा 20%, 10% भी हो सकता है, और कोई हीरा ऐसा भी हो सकता है जो प्रीमियम पे बिकता हो। प्रीमियम पे मतलब कि बेशक इसमें 930 डॉलर लिखा हुआ है, हो सकता है वो व्यापारी बोले कि नहीं मुझे तो 1000 डॉलर में बेचना है, मेरी मर्जी, मेरा हीरा। तो ऐसा ज़रूरी भी नहीं है कि हमेशा डिस्काउंट फिक्स रहता है, और सारा का सारा गेम इस डिस्काउंट का ही है। हम इस पूरे प्लेलिस्ट में हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि डिस्काउंट्स ज़्यादा या कम क्यों होते हैं। तो मान लीजिए आपके सामने एक 10 सेंट का हीरा है और price chart में हमेशा पर कैरेट प्राइस ही शो किया जाता है, और वो भी यूएस डॉलर्स में। तो 930 डॉलर्स ये है per carat price, maximum asking price for a 10 cent diamond, और मैं इस पे 33% डिस्काउंट पाता हूं। तो 930 लेस 33% मतलब कि 623 डॉलर्स इसकी प्राइस हुई, मतलब कि 623 डॉलर्स इसका पर कैरेट प्राइस हुआ। लेकिन मुझे तो इंडियन करेंसी में चाहिए, मैं डॉलर्स में समझ नहीं पाऊंगा। तो लगभग आज के डेट में एक डॉलर को अगर मैं कन्वर्ट करता हूं इंडियन करेंसी में तो वो आता है 83 रुपीज, मोटा मोटी अंदाजा मान के चलिए। तो जब मैं इसको कन्वर्ट करता हूं तो मैं पाता हूं 51,709 रुपीज, मतलब कि 51,709 रुपीज जो है ये एक कैरेट हीरे की कीमत है। लेकिन मुझे तो एक हीरे की कीमत को समझना है जो 10 सेंट का है। तो अगर मैं डिवाइड करूंगा 10 से तो मैं पाऊंगा 5170 रुपीज। तो 5170 रुपए जो है ये एक 10 सेंट के हीरे की कीमत हुई। ऐसा 10 सेंट का हीरा जो राउंड में है, जिसका वजन है 10 सेंट, जिसका कलर है एच, जिसकी क्लैरिटी है वी एस टू और जिसका कट है एक्सेलेंट, ऐसा हीरा 5200 रुपए में लगभग एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको समझा रहा हूं। अच्छा, अब मैं समझना चाहता हूं 25 सेंट, अगर मैं 10 सेंट का हीरा ना लूं और 25 सेंट का एक सिंगल हीरा खरीदना चाहूंगा तो उसकी कीमत क्या होगी। तो 25 सेंट के जब हम चार्ट को देखते हैं तो एच वी एस टू का प्राइस दिखा रहा है एक हजार चार सौ अस्सी डॉलर। तो ये जो प्राइस हमें मिलता है यह है 20,584, बीस हजार पांच सौ रुपए। मतलब कि जहां एक 10 सेंट का हीरा जो सिर्फ पांच हजार दो सौ रुपए के आसपास का था, तो ये 20,000 के आसपास का है, मतलब कि 4 गुना हो गया। 10 सेंट का हीरा अगर 5,000 तो 25 सेंट का हीरा 20,000। तो चलिए मैं 50 सेंट के एग्जांपल को लेता हूं। अगर मैं सिर्फ एक हीरा खरीदना चाहूंगा 50 सेंट का इसी क्वालिटी में, उसका प्राइस क्या आएगा? तो जब मैं 50 सेंट के स्लैब को देखूंगा तो इसमें पाता हूं एच वी एस टू लिखा है 3700 डॉलर्स। तो भी हमें क्या मिलता है पूरे हीरे की कीमत? ये मिलता है एक लाख दो हजार आठ सौ, एक लाख दो हजार आठ सौ रुपए का ये 50 सेंट का हीरा है। <laughs> दस सेंट का पाँच हज़ार, पच्चीस सेंट का बीस हज़ार, पचास सेंट का सिंगल Diamond उसी सेम क्वालिटी में एक लाख से ऊपर आ गया। तो एक एग्जांपल मैं आपके सामने और रखता हूं एक कैरेट हीरे का, और देखते हैं उसकी कीमत क्या आती है इसी क्वालिटी में। जब मैं एक कैरेट के स्लैब को देखूंगा एच वी एस टू तो पाता हूं नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड डॉलर्स, ये मिलता है पांच लाख ग्यारह हजार। तो हम समझ रहे हैं कि 10 सेंट, 25 सेंट, 50 सेंट एक कैरेट में प्राइस का कितना अंतर है। तो आप कभी अगर ये सोचें कि एक कैरेट का हीरा अगर पांच लाख का आ रहा है तो दो कैरेट का तो दस लाख का होना चाहिए ना, नहीं, बिल्कुल नहीं। इसी तरीके से अगर मैं आपको एक कैरेट, दो कैरेट, तीन कैरेट और चार कैरेट, इन चारों के प्राइस के डिफरेंस को आपको समझाऊं तो आप चौंक जाएंगे। तो आप देख रहे हैं जो एक कैरेट का प्राइस है वो है पांच लाख ग्यारह हजार छह सौ बारह रुपए। और इसी तरीके से अगर मैं दो कैरेट की कीमत निकालूं तो ये पूरे पीस की कीमत आती है अठारह लाख पैंतीस हजार। अगर तीन कैरेट का प्राइस होगा तो इसकी कीमत आती है अड़तीस लाख तिरपन हजार। और चार कैरेट के एक सिंगल Diamond की कीमत आती है छियासठ लाख से भी ज्यादा, सिक्सटी सिक्स लाख से भी ज्यादा एक सिंगल चार कैरेट के हीरे की कीमत आती है अगर वो एच वी एस टू हो तो। मैं फिर से आपको याद करा दूं कि ये जो price chart है ये मेरे द्वारा रिक्रिएट किया गया है। प्राइजेस को मैंने आज के रेट के अनुसार थोड़ा सा बढ़ा के लिखा हुआ है ताकि आप जब पाँच साल बाद भी इसको देखें तो भी आप रिलेट कर सके, हाँ आसपास जा रहा है। हो सकता है उस वक्त आपको लगे कि ये प्राइस तो कम बता रहा है, आज तो महंगा है, और आज आपको लग रहा होगा कि थोड़ा महंगा है, हल्का कम होना चाहिए। तो एक्चुअल प्राइसेस बाजार में अलग है, लेकिन आप जब हमसे खरीदेंगे तो आप बहुत ही रीजनेबल प्राइस में पाते हैं। ये ये प्राइसेस नहीं होते हैं, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए मैंने रिक्रिएट किया हुआ है इस price chart को। हम आपको सीधा व्यापारी से ही दिलवाते हैं, बीच में कोई भी दलाल नहीं होता। Direct manufacturer, direct site holder companies और सिर्फ आप, मैं, डायरेक्ट साइट होल्डर कंपनी और आप, सिर्फ आप तीनों ही इन्वॉल्व होते हैं इस डील में। और आपको सबसे रीजनेबल Diamond हम दिलाते हैं, पूरी दुनिया में सबसे सस्ता हीरा हम दिलाते हैं। ये मेरा आपको वादा रहता है हमेशा। तो अभी तक हमने ये समझा है कि जो हीरे की कीमत होती है ये कैरेट में होती है और ये स्लैब बाय स्लैब फर्क पड़ता है। जैसे जैसे हीरे का वजन बढ़ता जाता है, हीरे का जो प्राइस स्लैब है वो भी बदल जाता है और प्राइसेस बदल जाते हैं। तो हो सकता है अब आप ये समझ रहे होंगे कि क्योंकि एक कैरेट के Diamond का प्राइस और एक कैरेट उनचास मतलब कि 1.49 कैरेट का Diamond का प्राइस का स्लैब तो सेम ही है, तो क्या एक कैरेट 10 सेंट का हीरा और एक कैरेट 40 सेंट का हीरे का पर कैरेट प्राइस भी सेम होगा, है ना? क्योंकि जब हमने छोटे Diamond में देखा था तो 10 सेंट का हीरे का प्राइस स्लैब अलग था और 40 सेंट का हीरे का प्राइस स्लैब तो अलग था, उनके प्राइस में अंतर था। लेकिन जब हम बड़े पीसेस में जाते हैं हम देखते हैं स्लैब सेम है। जब हम दो कैरेट के स्लैब को देखते हैं हम देखते हैं दो कैरेट से लेके दो कैरेट निन्यानवे सेंट का एक ही स्लैब है। मतलब क्या दो कैरेट एक सेंट का कीमत और दो कैरेट नब्बे सेंट की कीमत क्या सेम पर कैरेट प्राइस से होती है?
नहीं, बेशक स्लैब यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन मैं आगे भी आपको बताता जाऊँगा और इस बार भी बताता हूँ, हीरे की कीमत हीरा खुद वसूलता है। कोई व्यापारी, कोई price chart, कोई भी लेबोरेटरी ये नहीं बता सकती कि हीरे की सही कीमत क्या है। वो हीरा अगर ज़्यादा गुणी है, सुंदर है, ब्यूटीफुल है, व्यापारी को पता है तो वो उसकी कीमत को ज़्यादा ही रखते हैं। इसी बात को ही मैं आगे चलकर आपको कई वीडियोस में समझाऊँगा, लेकिन फिलहाल आप ये समझ लीजिए, price chart हर एक सेंट के वेरिएशन में प्राइजेस नहीं दिखाते। ये सिर्फ एक मोटा मोटी एक टेंटेटिव आइडिया आपको देते हैं कि कितने डॉलर्स पर कैरेट में आजकल बी टू बी में मांगा जा रहा है, मांगा जा रहा है, ना कि व्यापार हो रहा है। These are asking prices, not transaction prices. तो मैं आपका ध्यान दो बातों पर दिलाना चाहूंगा। एक शब्द है मैजिक साइज और दूसरा शब्द है प्रीमियम साइज। मैजिक साइज और प्रीमियम साइज में क्या डिफरेंस है हमें समझना है। मैजिक साइज का मतलब होता है ऐसा हीरे का वजन जो कि उस स्लैब का सबसे छोटा वजन होता है। जैसे कि अगर मैं 90 से 99 सेंट के स्लैब को देखूंगा तो 90 सेंट से शुरू होता है, दिस इज मैजिक साइज। और प्रीमियम साइज क्या हो गया, जो उस स्लैब के सबसे बड़े वाले वजन होते हैं, जैसे कि 98 सेंट, 99 सेंट। जैसे ही हमारे Diamond का वजन एक कैरेट को टच करता है तो अब वो इस slab 90 और 99 सेंट के स्लैब को छोड़ के अब उसकी प्राइस कहां से देखी जाएगी, एक कैरेट के स्लैब से देखी जाएगी। और जैसे ही वो एक कैरेट को टच करता है वो हो जाता है मैजिक साइज, मतलब कि अगले स्लैब में पहुंच गया। तो एक कैरेट ये हो गया मैजिक साइजेस। तो इसी स्लैब में अगर मैं बोलूं कि मेरे पास एक एक कैरेट 40 सेंट का हीरा है, एक कैरेट 45 सेंट का हीरा है, तो ये हो गया प्रीमियम साइज। इसलिए हमेशा प्रीमियम साइजेस में हमें डिस्काउंट कम मिलता है, मैजिक साइजेस में डिस्काउंट ज्यादा मिलता है। हर एक मैन्युफैक्चरर ये कोशिश करता है कि बेशक उसके पास कोई एक rough diamond है और अगर वो एक्सेलेंट कट में भी काट रहे हैं और प्रीमियम साइजेस में लाने की कोशिश कर रहे हैं और हीरा प्रीमियम साइज में निकल रहा है, जो उसका आउटपुट निकलेगा वो प्रीमियम साइज में निकल रहा है, लेकिन प्रीमियम साइज की जो कीमत है वो अगले स्लैब के मैजिक साइज से कम होती है। इसीलिए वो कई तिगड़मबाजी करते हैं, वो कट को कई बार ख़राब भी करते हैं और उसको किसी तरीके से अगले स्लैब के मैजिक साइज को टच कराने की कोशिश करते हैं, क्योंकि स्लैब के प्राइजेस में ज़बरदस्त अंतर हो जाता है, डिफरेंस हो जाता है। तो थोड़ा सा हम इसको भी समझते हैं, मैजिक साइज और प्रीमियम साइज के डिफरेंस को भी। तो ये जो price chart है आपके सामने, मैं उसी कलर क्लैरिटी के एग्जांपल से अगर आपको समझाऊं तो आप देखेंगे, अगर आप 90 से 99 सेंट के स्लैब को देखें, मैं कलर क्लैरिटी और कट को सेम रखता हूं, एच वी एस टू और एक्सेलेंट ट्रिपल एक्स, तो देखेंगे एच वी एस टू सिक्सटी नाइन हंड्रेड डॉलर्स में लिखा हुआ है 90 सेंट का स्लैब में। और वहीं अगर मैं एक कैरेट का स्लैब पे देखूँगा एच वी एस टू, ये आता है नाइन्टी टू हंड्रेड, मतलब कि नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड डॉलर। तो 90 सेंट का एक सिंगल पीस का पर कैरेट प्राइस आता है तीन लाख अड़तीस हजार रुपए पर कैरेट, एक कैरेट की कीमत। और वहीं अगर मैं एक कैरेट के Diamond को कैलकुलेट करूं तो इसकी प्राइस आती है पाँच लाख ग्यारह हजार छह सौ बारह रुपए। डिफरेंस है एक लाख सत्ताईस हजार नौ सौ, मतलब कि करीब करीब सवा लाख रुपए का। इसका मतलब है कि 90 सेंट का हीरा एच वी एस टू और एक कैरेट का हीरा एच वी एस टू में करीब करीब सवा लाख रुपए पर कैरेट का डिफरेंस है। और अगर मैं पूरे पीस की कीमत निकालूंगा तो प्राइस डिफरेंस और बढ़ जाएगा। तो हमने क्या समझा, हीरे की प्राइस को समझने के लिए एक तो हीरे का वजन और इस प्राइस स्लैब, इन दोनों को समझना जरूरी है जब भी हम हीरे को खरीदना चाहें, उसकी प्लानिंग करना चाहें। इसके लिए मेरे लिए ज़्यादा ज़रूरी है आपको ये बताना कि हम हमेशा ये कोशिश करते हैं अच्छा कलर, अच्छी क्लैरिटी, अच्छा कट, लेकिन मैं चाहता हूं आप इस पे ध्यान ना दें के आप इस बात पे ध्यान दें कि आपका जो भी बजट है उस बजट में जो सबसे अच्छा कलर, अच्छी क्लैरिटी, अच्छा कट आ रहा है किस वजन के साथ, ये भी इंपॉर्टेंट है। हीरे का वजन को जानना बहुत ज़रूरी है। आप किस वजन में, किस वेट में कलर, क्लैरिटी, कट पाना चाहते हैं, इसको समझना भी ज़रूरी है। तो उम्मीद करता हूं इस वीडियो में हमने हीरे के वजन को और प्राइस स्लैब को समझा है। हमने समझा है कि प्राइसेस जो हैं वो स्लैब के अनुसार बढ़ते हैं और हमें जो भी प्लान करना है हमारे हीरे को खरीदने के लिए, हमें प्राइस स्लैब को समझना ज़रूरी है। हमें ये भी समझना है कि क्या हमें कोई मैजिक साइज खरीदना है या प्रीमियम साइज खरीदना है। हमने ये भी समझा है कि मैजिक साइज के पर कैरेट प्राइस में और प्रीमियम साइज के पर कैरेट साइज में भी प्राइस में अंतर होता है। मैं अगर हीरा खरीदने की प्लानिंग कर रहा हूं तो क्यों मैं दो कैरेट साइज का हीरा खरीदूं, क्यों ना मैं एक कैरेट नब्बे सेंट के साइज का Diamond खरीदूं? दिखने में तो एक जैसे लगेंगे, कौन सा मुझे सर्टिफिकेट गले में डाल के घूमना है, कान में या हाथ में लगाई तो होना है। तो हमें यह लगता है कि मैजिक साइज बेशक महंगा होता है प्रीमियम साइज के मुकाबले। मैं दो कैरेट के हीरे को ना खरीद के मैं एक कैरेट नब्बे सेंट का हीरा खरीदना चाहूंगा क्योंकि ये छोटे स्लैब में आता है। तो ऐसा भी नहीं है। मैं आपको एक छोटे से एग्जांपल से इस बात को भी समझाना चाहूंगा। जैसे कि यहां पे आप देख रहे हैं जो price chart है, इसमें 1.50 से लेके 1.99 तक का एक सिंगल स्लैब है, लेकिन जैसे ही Diamond का वजन दो कैरेट हो जाता है तो ये अलग स्लैब में आ जाता है। तो दो कैरेट से लेके 2.99, दो निन्यानवे तक का एक सिंगल स्लैब है। तो जैसा कि हो सकता है हम ये समझ रहे हैं कि मैं दो कैरेट का हीरा क्यों खरीदूं, मैं एक 1.99 का हीरा क्यों ना खरीदूं, 1.90, 1.98 का Diamond क्यों ना खरीदूं।
तो मैन्युफैक्चरर को भी इस बात का पता है कि अगर मैं 1.98 का बनाऊंगा, कटिंग करूंगा तो मुझे कम कीमत मिलेगा, और अगर मैं दो कैरेट का बनाऊंगा तो मुझे ज़्यादा कीमत मिलेगा। तो जब हम हमारे पोर्टल में ढूंढते हैं जिसमें 10 लाख से भी ज़्यादा डायमंड्स हैं, फिर भी उनमें जो प्रीमियम साइजेस हैं वो बहुत कम मिलते हैं। इसका मतलब यह है कि मैन्युफैक्चरर्स प्रीमियम साइजेस के डायमंड्स को कम बनाते हैं, वो हमेशा चाहते हैं मैजिक साइज में अपने Diamond को ले जाएं। लेकिन अगर प्रीमियम साइज बनाना भी पड़ता है उन्हें, तो उन्हें ये तो पता है कि बेशक ये प्रीमियम साइज है और price chart same price दिखा रहा है, लेकिन बेचना तो उस मैन्युफैक्चरर को है, बेचना तो उस व्यापारी को है। उसे अपने हीरे के वजन का फर्क पता है, इसलिए वो उसमें कम डिस्काउंट देते हैं। ये ऑटोमेटिकली अपने आप ही एडजस्ट हो जाता है। तो ठीक है, इसी एग्जाम्पल को हम समझते हैं और मैं आपके सामने चार एग्जाम्पल रखता हूं इस प्रीमियम साइज को और मैजिक साइज को समझाने के लिए। तो मैं आपके सामने ये चार प्राइजेस रख रहा हूं। आपके स्क्रीन पे आप देखेंगे सबसे लेफ्ट हैंड साइड में आपको दिख रहा है एक कैरेट नब्बे सेंट, उसके बाद दो कैरेट, फिर ढाई कैरेट और फिर दो कैरेट पचासी सेंट। मतलब कि एक कैरेट नब्बे सेंट जो है ये प्रीमियम साइज है डेढ़ कैरेट के slab में, और दो कैरेट का जो वजन है ये मैजिक साइज है दो कैरेट के slab में, है ना। हालांकि इसी slab में अगर देखेंगे बिल्कुल आधी दूरी पे, मतलब कि ढाई कैरेट जो है ये slab के बिल्कुल सेंटर में आता है, बीच में आता है, और दो कैरेट पिचासी सेंट मतलब कि 2.85 कैरेट ये दो कैरेट के slab में ये प्रीमियम साइज है। तो मैं आपके सामने कैलकुलेशन रख रहा हूं, तो हम देखेंगे आज के डेट में ये कैलकुलेशन मैंने लाइव निकाला है, मोटा मोटी आज के डेट में जिस तरह के प्राइसेस आ रहे हैं। हालांकि फिर से कहूं मैंने इसको रेफरेंस अपने ही price chart से किया हुआ है, एक्चुअल price chart से नहीं, एक्चुअल प्राइसेस जो चार्ट्स है उससे नहीं किया। तो अगर मैं इस price chart से अगर मैं निकालूं तो मैं देखता हूं डिस्काउंट्स में कैसे फर्क आते हैं। अगर आप एक कैरेट नब्बे सेंट का हीरा जो कि जी कलर वी वी एस टू और excellent cut G I A certified देखेंगे तो आप देखेंगे सोलह हज़ार डॉलर है और इसमें डिस्काउंट जो हमें मिल रहा है यह है एटीन परसेंट। तो उसी अनुसार इसका पर कैरेट प्राइस हो गया ten lakh eighty eight thousand और टोटल कीमत हुई बीस लाख सत्तर हज़ार के आसपास। लेकिन वहीं अगर मैं दो कैरेट का हीरा खरीदता हूं तो G V V S two excellent G I A मुझे डिस्काउंट मिलता है थर्टी एट परसेंट, जो प्राइस बनता है वह है तेईस लाख सतहत्तर हज़ार। तीसरा Diamond ढाई कैरेट का है, same G V V S two triple X, और इसमें डिस्काउंट मिलता है ट्वेंटी सेवन परसेंट। हालांकि price chart में वही twenty three thousand one hundred dollars लिखा हुआ है, और क्योंकि सेम slab में है इसलिए जो चौथा Diamond है वह है two carat eighty five cent G V V S two triple X G I A, और same twenty three thousand one hundred dollars क्योंकि लिखा हुआ है price chart पे, इसमें हमें मिलता है टेन परसेंट का डिस्काउंट।
मतलब है कि सेम प्राइस स्लैब होने के बाद भी बेशक 23,100 डॉलर्स लिखा हुआ है price chart पे, लेकिन व्यापारी को पता है, बेचने वाले को पता है कि मेरा जो Diamond है ये प्रीमियम साइज में आता है। मैं पहले वाले Diamond में बेशक 30% से भी ज़्यादा डिस्काउंट दे रहा हूँ, लेकिन अगर मेरे पास 2.85 कैरेट का Diamond होगा, price chart सेम है, प्राइस स्लैब सेम है, लेकिन मैं उसमें 10% का डिस्काउंट दूंगा। तो डिस्काउंट का जो संबंध है, इसका एक मेजर संबंध वजन से भी है। आप कभी भी ये ना समझे बेवकूफ़ों की तरह कि आज के डेट में इसमें कितना डिस्काउंट आ रहा है बताओ, नहीं। कई लोग हमें फ़ोन करते हैं और पूछते जी आज आजकल डिस्काउंट क्या चल रहा है बताइए तो ज़रा। ये गलत है। डिस्काउंट जो है ये कई सारे फैक्टर्स को देखकर डिसाइड होता है और हर व्यापारी को पता है हीरे की कीमत क्या है, उसके अपनी हीरे की कीमत क्या है। मैं फिर से बताऊं, हीरे की कीमत दो बातों पे होती है और तीसरा फैक्टर है रेयरिटी, वजन और ब्यूटी, और सबकॉन्शियस फैक्टर है रेयरिटी। तो कितना वजन का हीरा है और वो कितना सुंदर हीरा है, इस बात पे हीरे की कीमत तय होती है। और हीरे की कीमत अगर वो हीरा सर्टिफाइड है तो price chart को फॉलो किया जाता है, और price chart अगर है तो उसमें डिस्काउंट देखा जाता है कितना ज़्यादा डिस्काउंट पे ये हीरा हमें मिल रहा है। डिस्काउंट का संबंध फिर से कहूँ दो बातों पे, वजन और सुंदरता। इस वीडियो में हमने वजन को समझा, इस वीडियो में हमने समझा है प्राइस स्लैब को। अगले वीडियोस में हम सुंदरता को समझेंगे और आगे हम समझेंगे सुंदरता को कैसे आप सही तरीके से समझ सकें। उम्मीद करता हूं इस वीडियो में मैं Diamond के प्राइस को और प्राइस स्लैब को और वजन को आपको समझा पाया होगा। जब भी आप हमसे कंसल्ट करते हैं हीरा खरीदने के लिए तो आपको पता होना चाहिए आपको कितने वजन का हीरा खरीदना है, तभी तो आपके बजट में सबसे सुंदर हीरा उस वजन में हम ढूंढ के आपके लिए ला सकते हैं। हमारे पास 10 लाख से भी ज़्यादा डायमंड्स अवेलेबल है जो आपके बजट में हम सबसे बेस्ट Diamond ढूंढ के ला के दे सकते हैं। उम्मीद करता हूं इस वीडियो में आपको वजन से जुड़ी हुई सारी की सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। कोई भी आपका सवाल है तो आप कमेंट पे लिखिएगा। कुछ एक्सक्लूसिव वीडियोस अगर होंगे तो मैं बनाने की कोशिश करूंगा टेंथ चैप्टर में। मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम डिस्कस करेंगे लैब्स के बारे में और उनके रिपोर्ट्स के बारे में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको समझना अगर आप एक सर्टिफाइड Diamond खरीद रहे हैं तो। मेरे साथ इस वीडियो में जुड़े रहने के लिए आपका धन्यवाद।